आज बनाने जा रहे हम जीरा वॉटर इसके लिए हमें पानी लिया आए दो ग्लास पानी का बनाएंगे जीरा वॉटर एक ग्लास दो ग्लास दो इसमें दो चम्मच भुना हुआ जीरा भून के पीस लिया है आपके पास पिसा हुआ ना वो तो आप जीरा भून के पीस लें दो ग्लास पागी में दो टेबलिस्पूम जीरा पावडर जिसे भून कर पीसा था अब इसको पकने दें जब तक यह हाफ हो जाए जीरा पानी बहुत पाइदा करता है इसकी अभी ब्रेंट बनाएंगे जीरा भून कर पीस लेते हैं तो और रायते में सबजी में डालने के लिए सही रहता है अगर आपके पास भूना हुआ जीरा ना तो आप जीरा भून के पीस के यह रेस्पी बना सकते हैं अब थंडा भी हो गया है अब इसे काच के जार या कंड किसी भी बोतल में भरके हम इसको इसका यूज दस से पंदरा दिन तक कर सकती है यह थंडा हो चुका है इसे हम बोटल में कर लेंगे पनाएंगे हम इसमें काला नमक स्वाथ के अनसार के रहें थोड़ा थोड़ा सा साधा नमक एक पिंच और सुगर टेस्ट के हिसाब से डाल लें अगर ना डालना चाहें तो ना डालें और नीगू अब इसमें आइस के टुकुरी जीरा वोटर इसमें थोड़ा सा पाली और आपको दीने के पत्ते काली मिर्च पिसी वी डालना चाहें वो भी डाल सकते हैं हमारी ड्रिंट तयार हो चाहिए जीरा वोटर इसके बहुत सारे फाइल दे हैं प्लीज सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए प्रिंट प्लीज व्लीज झाल झाल झाल